मैं आज के वीडियो में आप सबके लिए लाया हूँ एक Jackpot Intraday Strategy. जी हाँ दोस्तों, ये एक Jackpot Intraday Strategy है। तो आज के वीडियो हम देखेंगे, पहले इस स्ट्रेटजी के बारे में थोड़ा सा जानेंगे, ये स्ट्रेटजी क्या है, कैसे काम करती है। उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा, एक डेमो दिखाऊंगा, उसमें ये बताऊंगा इस स्ट्रेटजी को आपको लगाना कैसे है। और उसके बाद मैं आपको आज के जो मार्केट है उसमें इसको अप्लाई करके भी दिखाऊंगा कि अगर ये स्ट्रेटजी, स्ट्रेटजी आज लगाई होती तो आपको कितना प्रॉफिट हुआ होता। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों बने रहिए इस वीडियो के अंत में और बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए, आराम से देखिए। बहुत Jackpot Intraday Strategy है। अगर ये स्ट्रेटजी आप समझ गए अच्छे से तो आप समझ लो डेली आप तीन हज़ार से दस हज़ार रुपये पक्का कमाओगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस स्ट्रेटजी की। ये स्ट्रेटजी दोस्तों 9:25 AM strategy है। इसका मतलब है ये स्ट्रेटजी आपको सुबह मार्केट ओपन होता है 9:15 AM पे, उसके ठीक 10 मिनट बाद ये स्ट्रेटजी आपको लगा देनी है। जी हाँ, 9:25 AM strategy है। इसको nine nine twenty five A M से लेके 9:30 AM के बीच में आपको एग्जीक्यूट कर देना है। ठीक है दोस्तों, ये जैकपॉट स्ट्रेटजी है। जैकपॉट मैं इसलिए कह रहा हूँ दोस्तों, अगर आपने ये स्ट्रेटजी किसी स्टॉक में लगा दी और उसके बाद अगर मार्केट सही उसी डायरेक्शन में चला गया तो आप ये समझ लीजिए आपका जैकपॉट लगने वाला है उस दिन। जी हाँ दोस्तों, इसमें रिस्क टू रिवार्ड रेशियो बहुत अच्छा है, वन इस टू फोर तक, वन इस टू फाइव तक रिस्क रिवार्ड रेशियो है। तो समझ लीजिए जिस दिन वन इस टू फाइव अगर लग गया तो उस दिन आपका जैकपॉट लग जाना है। ठीक है दोस्तों, ये एक जैकपॉट स्ट्रेटजी है। वेरी ओल्ड स्ट्रेटजी, ये बहुत पुरानी स्ट्रेटजी है दोस्तों, बहुत पुरानी। ये स्ट्रेटजी पहले बहुत समय पहले चला करती थी, लेकिन अब ये स्ट्रेटजी कोई नहीं बताता है। आज मैं आपके लिए ये स्पेशल ये स्ट्रेटजी निकाल के लाया हूँ, क्योंकि आपको पता है एक कहावत है ओल्ड इज गोल्ड। तो ये स्ट्रेटजी भले ही बहुत पुरानी है, लेकिन ये आज भी मार्केट में सक्सेसफुल है। बड़े-बड़े प्रोफेशनल ट्रेडर्स आज भी इस, इस स्ट्रेटजी को अपनाते हैं और डेली वो लाखों का कमा रहे हैं। तो ये बहुत पुरानी स्ट्रेटजी है। नो इंडिकेटर दोस्तों, इस स्ट्रेटजी हमें कोई इंडिकेटर की जरूरत नहीं होती। जी हाँ दोस्तों, ये ऐसी स्ट्रेटजी है जो बिना किसी इंडिकेटर के काम करती है। इसमें हमें किसी स्टॉक का चार्ट खोलने की जरूरत ही नहीं है, ना कोई कैंडलस्टिक चार्ट पढ़ना है, ना हमें कोई मूविंग एवरेज लगाना है, ना हमें कोई आरएसआई लगाना है, ना, ना हमें कोई एम मैकडी लगाना है। नथिंग दोस्तों, nothing, no indicator is required in this strategy. इसमें कोई इंडिकेटर की जरूरत नहीं है, ये बिना इंडिकेटर वाली स्ट्रेटजी है। ये स्ट्रेटजी इसलिए सबसे पुरानी इसलिए है कि जब पहले समय में टेक्निकल चार्ट नहीं थे, सॉफ्टवेयर नहीं थे, लोगों के पास चार्ट नहीं बनते थे, ना लोग टेक्निकल एनालिसिस कर पाते थे, तब लोग ये स्ट्रेटजी को फॉलो करते थे और बड़े-बड़े ट्रेडर्स लाखों रुपए महीना, महीना कमाते थे इस स्ट्रेटजी से। तो ये तब की तब के समय की स्ट्रेटजी है दोस्तों, इसलिए इसमें कोई इंडिकेटर की जरूरत नहीं होती। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं ये वर्क कितना करती है। ये हंड्रेड परसेंट वर्किंग करती है, इसमें कोई गुंजाइश ही नहीं है कि एक वर्क ना करे। ये सौ प्रतिशत मार्केट में काम करती थी, कर रही है और आगे भी करेगी। जी हाँ दोस्तों, ये हंड्रेड परसेंट वर्किंग स्ट्रेटजी है। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं रिस्क टू रिवॉर्ड। दोस्तों इसमें रिस्क आपका one is to one, one is to two, one is to three, one is to four तक जाता है और कभी-कभी अगर बहुत अच्छा रहेगा तो आपको वन इस टू फाइव से लेके वन इस टू सेवन तक भी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मिल जाता है। ठीक है, तो इसमें बहुत अच्छा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है, इसलिए इसको मैं जैकपॉट स्ट्रेटजी भी कहता हूँ। नो नीड टू ट्रैक। जी हाँ दोस्तों, ये स्ट्रेटजी ऐसी है कि आपने nine twenty five A M पे अपना ऑर्डर लगा दिया तो आपको अब पूरे दिन उसको बैठ के देखने की ज़रूरत नहीं है। आप अपना स्क्रीन बंद कीजिए, कुछ भी काम कीजिए। ये स्ट्रेटजी उन लोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है जो वर्किंग प्रोफेशनल हैं, जो ऑफिस वगैरह काम करते हैं। उनको क्या करना है, नाइन ट्वेंटी फाइव ए एम पे ऑर्डर लगा देना है और उसके बाद स्क्रीन बंद कर देनी है। नो टेंशन, आपको प्रॉफिट अपने आप दे के जाएगी, कोई टेंशन नहीं लेना है। आप अपना काम कीजिए, जॉब करते हैं जॉब कीजिए, बिजनेस करते हैं बिजनेस कीजिए, आपको जो करना है कीजिए। बस nine twenty five A M से लेके नाइन थर्टी ए एम के बीच में ये स्ट्रेटजी आपको लगा देनी है, ऑर्डर बुक लगा देना है आपको। उसके बाद स्क्रीन देखने की ज़रूरत नहीं है, आपको प्रॉफिट अपने आप मिल जाएगा। बस फिर आपको करना क्या है, तो ठीक तीन बजे अपनी पोजीशन को स्क्वायर ऑफ कर देना है। ठीक तीन बजे आपको अपनी पोजीशन स्क्वायर ऑफ कर देना है। बस दिन में दो बार आपको स्क्रीन पर आना है, एक nine twenty five A M पे ऑर्डर लगाना है और तीन बजे आपको अपना ऑर्डर काटना है। बस उसके बाद आप पूरा दिन काम कीजिए, मस्ती कीजिए, बिजनेस कीजिए, जॉब कीजिए, टीवी देखिए, जो कुछ करना है कीजिए, कोई टेंशन नहीं है। बिना टेंशन की स्ट्रेटजी है दोस्तों, बिना टेंशन की। ठीक है, तो अब बात करते हैं इस, इस स्ट्रेटजी को लगाना कैसे है। तो चलिए, सबसे पहले क्या करेंगे आप, सबसे पहले आप जाएंगे गूगल खोलेंगे, गूगल क्रोम, इसमें आप लिखेंगे एन एस ई इंडिया। देखिए दोस्तों ध्यान से देखिए, मैं आपको दिखा रहा हूँ। आपने लिखा ये एन एस ई इंडिया, ठीक है। अब इसके बाद आपका जो पहला वेबसाइट खुलेगी इसको आपको ओपन कर देना है। ये नाइन फिफ्टीन पे ए एम के करना है, जब सुबह मार्केट खुल रहा है नाइन फिफ्टीन ए एम पे, तब आपको ये, ये चीज़ करनी है, ठीक है। अब उसका देखिए ऊपर यहाँ पे लिखा है you are on the new website, access the old website on the U R, U R L और क्लिक here. तो आप ये नई वेबसाइट एन एस ई की, आपको पुरानी वेबसाइट पे जाना है, आप यहाँ क्लिक here कर देंगे, ठीक है। ये क्लिक here कर दिया, ये ओके कर दिया, ठीक है। ये नाइन फिफ्टीन ए एम पे जब मार्केट खुलना है तभी आपको ये काम करना है। आप देखिए अब उसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ पे आ जाना है, ये लाइव मार्केट, ठीक है। लाइव मार्केट पर क्लिक करेंगे, इसका ये इंडेक्स ऑप्शन है, यहाँ पे आ जाना है, ये इंडेक्स ऑप्शन में आ गया, ठीक है। अब 9:25 AM तक आपको वेट करना है, 9:25 AM तक, ठीक है। 9:25 AM तक आप वेट करेंगे। उसके बाद आप देखेंगे निफ्टी का क्या ट्रेंड है, अगर निफ्टी पॉजिटिव है या नेगेटिव है, ठीक है। तो ये जो आज मैं स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ, इसमें हमें देखना है निफ्टी नेगेटिव किस दिन है। अगर 9:25 AM तक आपने वेट किया, अब देखिए अगर निफ्टी नेगेटिव है तो उस दिन ये स्ट्रेटेजी लगानी है, ठीक है। मैं इसको यहाँ पे लिख देता हूँ, see at nine nine twenty five A M if Nifty is negative then we will go for this strategy, ठीक है। अगर निफ्टी नेगेटिव है तो हम इस स्ट्रेटजी को लगाएंगे, ठीक है। अब क्या करना है, आपने 9:25 AM तक आपने वेट किया। अब 9:25 AM जैसे हुए आपको यहाँ पे आ जाना है सेक्टोरियल इंडेक्स इंडिसेस में, ठीक है। अब सेक्टोरियल इंडिसेस में आपको वो इंडिसेस लेने हैं, देखिए निफ्टी नेगेटिव है तो जाहिर सी बात हमें वो इंडिसेस लेने हैं जो नेगेटिव होंगे, ठीक है। अब हमें टॉप थ्री इंडिसेस ले लेने हैं जो सबसे ज़्यादा नेगेटिव में चल रहे होंगे शुरू के टॉप थ्री, ठीक है। तो देखिए इसमें टॉप थ्री जो इंडिसेस हैं, एक तो निफ्टी बैंक है, एक निफ्टी ऑटो है, ठीक है, और एक निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज है, ठीक है। एक और अगर टॉप फोर में भी जा सकते हैं तो एक और ले सकते हैं निफ्टी मेटल, ठीक है। तो 9:25 AM पे आपको ये देखना है कि भाई सबसे ज़्यादा नेगेटिव इंडिसेस कौन से हैं। अगर निफ्टी नेगेटिव है तो इंडिसेस कौन से नेगेटिव हैं, तो आपको शुरू के चार इंडिसेस ले लेने हैं, ठीक है। अब जैसे सबसे पहले हम लेते हैं निफ्टी बैंक, इसको हम एक अलग विंडो में खोलेंगे, खोलते हैं, ये निफ्टी बैंक ले लिया। अब क्या होगा, निफ्टी बैंक में जितने भी स्टॉक्स हैं उनकी लिस्ट आ गई आपके सामने। अब आपको क्या करना है, इसमें से कौन से स्टॉक्स छांटने हैं। इसमें से आप सबसे पहले यहाँ आ जाइए, ये परसेंटेज चेन है, इसको आप जो है डिक्रीजिंग ऑर्डर में कर देंगे तो जो स्टॉक सबसे ज़्यादा डाउन ट्रेंड में है या जो स्टॉक सबसे ज़्यादा निगेटिव है वो सबसे ऊपर आ जाएंगे, ठीक है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसमें से टॉप थ्री स्टॉक्स लेने हैं, लेकिन लेकिन रुकिए, यहीं पे ध्यान देने की की ज़रूरत है। देखिए टॉप थ्री स्टॉक्स तो लेने हैं, लेकिन कौन से, ये नहीं कि ये टॉप तीन उठा लिए, आपको वो स्टॉक्स लेने हैं। मैं इसमें यहाँ लिख देता हूँ, चूज़ टॉप थ्री स्टॉक्स जिसका ओपन इक्वल टू हाई होगा। जी हाँ, जिसका ओपन और हाई सेम प्राइस होगा, ठीक है। Open price is equal to high price, वो टॉप थ्री स्टॉक्स लेने हैं, ठीक है। अब आपने जैसे यहाँ पे आ गए, ठीक है। अब टॉप थ्री स्टॉक्स यहाँ पे देखने हैं आपको 9:25 AM तक किसका ओपन और हाई बराबर है। तो देखिए सबसे पहले स्टॉक्स निकल के आ रहा है आरबीएल बैंक, ठीक है। इसका देखिए, इसका ओपन है वन सेवेंटी फोर रुपीज़ और हाई भी वन सेवेंटी फोर रुपीज़ है। तो आपको क्या करना है, आरबीएल बैंक अपने वॉच लिस्ट में लगा देना है, ठीक है। यहाँ पे मान लीजिए आपने आरबीएल बैंक अपने वॉच लिस्ट में यहाँ लगा दिया, ये आरबीएल बैंक मैंने लगा दिया, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, नेक्स्ट स्टॉक देखना है और किसका ऐसा है। देखिए इंडसइंड बैंक 535 ओपन है, 535 हाई है, open is equal to high IndusInd bank. आपको अपना यहाँ इंडसइंड बैंक भी लगा लेना है आके वॉच लिस्ट में, अपने जो जिसमें जिसमें भी आप ट्रेड करते हो, जिस भी प्लेटफॉर्म पे, उसमें आपको अपना ये वॉच लिस्ट में इंडसइंड बैंक भी लगा दिया, ठीक है। फिर नेक्स्ट टॉप थ्री में देखिए एक्सिस बैंक, एक्सिस बैंक का देखिए 434.90 ओपन है, लेकिन 435.80 हाई है, तो यहाँ पे ओपन और हाई इक्वल नहीं है, तो हम इसको नहीं लेंगे, ठीक है। बंधन बैंक देखिए 364.00, 366.50, इसमें ओपन इक्वल टू हाई नहीं है। तो देखिए शुरू के जो चार स्टॉक्स हैं उसमें से हमें दो स्टॉक्स मिले जिनका ओपन इक्वल टू हाई है, तो हमें शुरू के चार स्टॉक्स में से वो स्टॉक्स ले लेने हैं जिनका ओपन इक्वल टू हाई है, ठीक है। तो हमें दो स्टॉक्स मिल गए, हमने दो स्टॉक्स लगा लिए, एक आरबीएल बैंक एक इंडसइंड बैंक, ठीक है। अब क्या करना है आपको, इसी तरह नेक्स्ट इंडेक्स में जाना है, निफ्टी ऑटो और निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज। देखिए निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज जो है ज़्यादा डाउन है, माइनस टू पॉइंट फोर फाइव, तो हम निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज को भी ले लेते हैं, ठीक है। इसके स्टॉक्स भी देख लेते हैं, ये इसके स्टॉक्स खुल गए। इसमें जो है जो सबसे ज़्यादा नेगेटिव होंगे उनको हम ऊपर ले आते हैं। अब इसमें टॉप फोर स्टॉक्स में से देखेंगे किसका open equal to high same है। देखिए सबसे पहले एक्सिस बैंक 434.90, 435.80 हाई है, नहीं है, ये सेम नहीं है, तो हम इसे नहीं लेंगे, ठीक है। अब आ जाइए M and M finance, Mahindra and Mahindra finance, देखिए इसका ओपन है 202.75 और हाई भी है 202.75, तो इसका ओपन और हाई इक्वल है, तो हम क्या करेंगे, इसको भी हम अपने वॉच लिस्ट में यहाँ डाल लेंगे तुरंत, एम एंड एम फाइनेंस, ठीक है। ये हमने इसको वॉच लिस्ट में डाल लिया। अब तीसरा स्टॉक देखेंगे बजाज फिनसर्व, देखिए इसका ओपन है six four six zero point zero zero और हाई भी है six four six zero point zero zero, तो ये भी हमारा सेम हो गया, तो हम इसे भी अपने वॉच लिस्ट में डाल लेंगे। ठीक है, इस तरह आपको देखिए यहाँ से आपने टॉप देखिए P F C eighty three point nine zero open है, eighty three point nine five high है, तो हम इसे नहीं लेंगे, भले पाँच पैसे डिफरेंस है लेकिन हम नहीं लेंगे, हम वही स्टॉक लेंगे जिसका ओपन और हाई इक्वल होगा। तो टॉप चार में से हमें दो स्टॉक यहाँ से मिल गए। ठीक है, अब आपके पास हो गए आज के लिए चार स्टॉक्स। आप चाहें तो थर्ड इंडेक्सेस भी दे सकते हैं निफ्टी ऑटो, लेकिन आपको दो इंडेक्सेस से ही समझा रहा हूँ। तो देखिए ये हो गया आपके चार स्टॉक्स निकल आए। ठीक है, ए सी सी को डिलीट करना, ए सी सी नहीं था, ये थे R B L bank, IndusInd bank, M and M finance और बजाज फिनसर्व। अब आपको क्या करना है, आपने भाई nine twenty five A M पे ये अपना सर्च किया और आपको चार स्टॉक निकल आए। अब आपको कुछ नहीं करना है, आपको सीधा इन चारों स्टॉक्स को सेल कर देना है। जी हाँ दोस्तों, चारों स्टॉक्स को सेल कर देंगे। नाइन थर्टी तक आपको इसे सेल कर देना है, जिस प्राइस पे भी सेल हो रहा है हो जाने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, नाइन थर्टी तक इसको सेल कर दीजिए। और स्टॉप लॉस क्या लगाएंगे, स्टॉप लॉस लगाएंगे जो इसका हाई है और जो ओपन और हाई बराबर है, तो स्टॉप लॉस आपका रहेगा वन सेवेंटी फोर। ठीक है, अब सपोज मान लीजिए आपने आरबीएल बैंक दिखाऊं मैं आपको, सपोज आपने सेल आरबीएल बैंक, ठीक है, स्टॉप लॉस लगा आपका one seventy four point zero zero. ठीक है, आपका एट nine twenty five A M पे ये आपको कर देना है। Sell RBL bank, stop loss लगाया आपने वन सेवेंटी फोर रुपीज़ का। ठीक है, अब मैं दिखाता हूँ आपको टारगेट, टारगेट आपको कितना मिला। चलिए आपको चार्ट दिखाता हूँ। जैसे आपने अगर सपोज आरबीएल बैंक बेच सेल किया होता तो क्या टारगेट मिलता, देखिए पहले इसका चार्ट पर चलते हैं। ये फाइव मिनट्स का चार्ट है, ये आज का चार्ट है, ये देखिए। ठीक है, ये पहली फाइव मिनट्स की कैंडल है, मैं थोड़ा सा ये दिखा देता हूँ। देखिए ये पहली फाइव मिनट्स की कैंडल है, नाइन फिफ्टीन से नाइन ट्वेंटी पे बनती है। इसका मैं आपको इधर देखिए, इधर ऊपर ये आपको ओपन हाई दिख रहा होगा, देखिए इसका ओपन और हाई इक्वल है वन सेवेंटी फोर, वन सेवेंटी फोर। ठीक है, ये पहले फाइव मिनट्स की कैंडल है, नाइन फिफ्टीन से नाइन ट्वेंटी और नाइन ट्वेंटी से नाइन ट्वेंटी फाइव ये वाली कैंडल है। आप यहाँ पे सेल कर रहे हैं। ठीक है, अगर मान लीजिए आप नाइन ट्वेंटी फाइव ए एम पे सेल करते हैं और इसके मान लीजिए सपोज लो पॉइंट पे भी सेल करते हैं, तो इसका लो पॉइंट है इस कैंडल का, इस कैंडल का लो पॉइंट है one seven zero point two five. अगर आप one seventy point two five पे भी सेल करते हैं सपोज, ठीक है, अगर आपने सेल किया, sell at one seventy point zero zero, अगर मोटा मोटा ले लें, एक सौ सत्तर रुपये पे भी आपने सेल किया, ठीक है, स्टॉप लॉस लगा दिया आपने चार रुपये, वन सेवेंटी फोर, चार रुपये का ऊपर स्टॉप लॉस लगाया है, ठीक है। अब देखिए ये आपको कितना प्रॉफिट दे के जाता है दिन भर में। देखिए वन सेवेंटी फोर पे सेल किया, तीन बजे तक आपको बैठना है, तीन बजे तक वेट कीजिए। ये देखिए तीन बजे की जो कैंडल है, देखिए उसका जो है लो है one sixty four point six five. आप मान लीजिए वन सिक्सटी फाइव पे भी इसको निकालते हैं तो आपको टारगेट कितना मिला, वन सिक्सटी फाइव, ठीक है। टोटल कितने पॉइंट का टारगेट मिल गया आपको, टोटल पॉइंट आपको कितने मिल गए, वन सेवेंटी पे आपने सेल किया, वन सिक्सटी फाइव, पाँच पॉइंट मिल गए, ठीक है। और सपोज मान लीजिए आपने हज़ार क्वांटिटी भी सेल की होती तो इंटू हज़ार क्वांटिटी भी अगर आपने सेल की होती तो आपको जो टोटल प्रॉफिट होता है वो होता है आरबीएल बैंक में पाँच हज़ार रुपये, बताइए। और देखिए स्टॉप लॉस कहीं भी आपका नहीं छुआ, देखिए स्टॉप लॉस मैं दिखाता हूँ, आपने जो है ये है यहाँ पे स्टॉप लॉस प्लेस किया वन सेवेंटी फोर पे, देखिए मैं दिखाता हूँ आपका पूरे दिन इसने कहीं भी ये आपने यहाँ पे स्टॉप लॉस प्लेस कर दिया, ये अब देखिए आप आपने कहीं भी आपका स्टॉप लॉस नहीं छुआ और एक शानदार प्रॉफिट आपको आरबीएल बैंक दे के गया आज, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक भी देखते हैं, इंडसइंड बैंक। इंडसइंड बैंक को देखिए, इंडसइंड बैंक का 535 ओपन और 535 हाई सेम है। आपको इसको 925 पे सेल करना है। ये इंडसइंड बैंक का चार्ट है, ये फाइव मिनट चार्ट है, ठीक है। ये हमारी पहली कैंडल है 915 से 920 की, देखिए इसका ओपन और हाई हाई सेम है। आपने सेकंड कैंडल में यहाँ सेल कर देना है, ठीक है। सेकंड कैंडल का लो है 524.2, 524 ले लें अगर मोटा मोटा, तो आप समझ लीजिए इंडसइंड बैंक का आपका जो है कितना होता है इंडसइंड बैंक, ठीक है। आपने सेल किया 524 पे, ठीक है, आपने सेल किया 524 पे, स्टॉप लॉस कितना रहेगा आपका, स्टॉप लॉस 524 पे आपने सेल किया और स्टॉप लॉस जो है इसका ओपन और हाई जो है यहीं पे 535 आपका स्टॉप लॉस रहेगा 535.00 का, मतलब 11 पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा। और टारगेट देखिए कहाँ मिला हुआ आपको, ये आपने अपना यहाँ पे स्टॉप लॉस प्लेस कर दिया, ठीक है, इस कैंडल के हाई पे, यहाँ पे आपने 535 पे ये स्टॉप लॉस प्लेस कर दिया, ठीक है। अब देखिए पूरे दिन भर देखिए नेगेटिव ही गया और कहीं भी आपका स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ। और तीन बजे पे जो प्राइस थी, तीन बजे कैंडल का जो प्राइस है पाँच सौ नौ पॉइंट पाँच पैसा, पाँच सौ नौ मान लें अगर मोटा मोटा, तो आपने पाँच सौ नौ रुपये पे इसको निकाल दिया। तो टोटल कितने पॉइंट का प्रॉफिट हो गया? टोटल प्रॉफिट कितने पॉइंट हो गए? पाँच सौ नौ से पाँच सौ चौबीस, पच्चीस पॉइंट, पच्चीस पॉइंट। और सोच अगर इसको भी आपने हज़ार लॉट, हज़ार क्वांटिटी बेची होती तो आपको पच्चीस हज़ार का प्रॉफिट इंटरडे आज बन गया होता, ठीक है। इसी तरह नेक्स्ट स्टॉक भी दिखाना चाहूँगा आपको। इसी तरह आप एक स्टॉक और दिखा देता हूँ आपको, महिंद्रा महिंद्रा फाइनेंस का दिखाता हूँ। देखिए महिंद्रा महिंद्रा फाइनेंस का ओपन है दो सौ दो रुपये पचहत्तर पैसा और हाई भी दो सौ दो रुपये पचहत्तर पैसा है, ठीक है। अब इसका हम चार्ट खोलते हैं। ये हमने चार्ट ओपन किया, ये फाइव मिनट चार्ट है। ये पहली कैंडल है दो सौ दो रुपये पचहत्तर पैसा, ओपन हाई सेम है। ये सेकंड कैंडल है, इसका लो है दो सौ रुपये। अगर आपने दो सौ रुपये सेल किया होता महिंद्रा महिंद्रा फाइनेंस, ठीक है, आपने सेल किया दो सौ रुपये पे, आपका स्टॉप लॉस लग गया यहाँ पे दो सौ चार, दो सौ दो रुपये पचहत्तर पैसे पे, ठीक है। ये आपने स्टॉप लॉस लगा दिया और आपने जो सेल किया है वो दो सौ रुपये पे सेल किया है महिंद्रा महिंद्रा फाइनेंस, ठीक है। आपने सेल किया एट दो सौ, स्टॉप लॉस लगाया आपने दो सौ दो रुपये पचहत्तर पैसा, ठीक है। अब टारगेट देखिए आपको कहाँ मिला, ये टारगेट दिखाते हैं आपको। इसका टारगेट देखिए तीन बजे पे जो आपको बुक किया आपने, ये देखिए जो लो है one ninety four point six, one ninety four भी ले लें अगर राउंड फिगर में, one ninety four point zero zero. देखिए दो सौ पे किया, दो रुपये पचहत्तर पैसा का आपका टारगेट वो स्टॉप लॉस लगा था और आपको टारगेट मिला वन नाइन्टी फोर छः पॉइंट, मतलब वन इस टू थ्री का रिस्क रिवॉर्ड रहा। देखिए टोटल प्रॉफिट इसमें जो हुआ आपका, टोटल प्रॉफिट जो हुआ वो हुआ छः पॉइंट का, और अगर आपने हज़ार क्वांटिटी भी इसकी सेल की होती तो आपको छः हज़ार का प्रॉफिट इसमें बन गया होता। तो बताइए है ना ये जैकपॉट स्ट्रेटजी। इसी तरह आप कुछ भी जो भी स्टॉक्स हैं आप सीधे इसको अपनी वॉच लिस्ट में डालिए और सुबह बेच दीजिए। और आपको कुछ नहीं करना दिन भर, पूरे दिन स्क्रीन पे कुछ नहीं करना, ठीक तीन बजे आके अपना प्रॉफिट बुक कर लीजिए जितना भी है। ये स्ट्रेटजी दोस्तों ऐसी स्ट्रेटजी देखिए, ये कभी फेल नहीं होती, ये स्ट्रेटजी मार्केट में चलती ही चलती है। आप इसको पेपर ट्रेड की, लेकिन मेरी थोड़ी सलाह है, आप इसको एक बार एक दो दिन दिन पेपर ट्रेड कीजिए, उसके बाद जब आपको इसमें कॉन्फिडेंस आ जाएगा तब आप इसे रियल में ट्रेड कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मैं इसी तरह आपके लिए और भी ढेर सारी स्ट्रेटजी लेके आने वाला हूँ, बहुत नई नई स्ट्रेटजी मैं।